नमस्कार, स्वागत है आपका Jansatta में। मैं कृष्णा शुक्ला लेकर आई हूं आपके लिए खेल जगत से जुड़ी बड़ी खबरें। इंडियन प्रीमियर लीग 2022 में 30 मार्च की रात रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर और कोलकाता नाइट राइडर्स के बीच रोमांचक मैच हुआ। दोनों टीमों ने कमाल का खेल दिखाया। हालांकि बाजी फाफ डुप्लेसिस की अगुवाई वाली रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर ने मारी। कोलकाता नाइट राइडर्स के खिलाफ 3 विकेट से जीत हासिल की। मैच के दौरान यदि मैच के दौरान कई यादगार क्षण आए। एक फैन मजेदार पोस्टर लेकर मुंबई के डॉक्टर डीवाई पाटिल स्टेडियम पहुंचा। पोस्टर पर लिखा था कि विराट कोहली के कारण उसकी गर्लफ्रेंड ने उससे ब्रेकअप कर लिया है। वहीं 19वें ओवर में केकेआर ने दिनेश कार्तिक को आउट करने का आसान मौका गंवा दिया। इस ओवर की दूसरी गेंद पर कार्तिक और हर्षल एक ही छोर पर थे, लेकिन केकेआर फिर उन्हें रन आउट नहीं कर पाई। यदि उस समय केकेआर ने कार्तिक को पवेलियन भेज दिया होता तो शायद आरसीबी की जगह जीत उसकी झोली में होती। आरसीबी की पारी के 19वें ओवर की दूसरी गेंद पर दिनेश कार्तिक ऑफ साइड में शॉट खेलकर रन लेने के लिए दौड़े, मगर तुरंत एहसास हो गया कि गेंद फील्डर के पास है। कार्तिक ने हर्षल को लौटने के लिए कहा, लेकिन तब तक देर हो चुकी थी। हर्षल आधी क्रीज पार कर चुके थे। ऐसे में कार्तिक और हर्षल एक ही छोर की तरफ भागे। फील्डर ने थ्रो विकेट पर मारना चाहा, लेकिन चूक गए। कार्तिक तुरंत गेंदबाज छोर की ओर भागे और एक रन पूरा किया। फील्डर यदि थ्रो नॉन स्ट्राइकर एंड पर फेंकते तो मैच का पासा पलट सकता था। इंडियन प्रीमियर लीग 2022 में 30 मार्च को बेहद रोमांचकारी मैच में रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर ने कोलकाता नाइट राइडर्स को 3 विकेट से हर, हरा दिया। आरसीबी की इस जीत में उसके विकेटकीपर बल्लेबाज दिनेश कार्तिक, ऑलराउंडर्स शेरफेन रदरफोर्ड और शाहबाज अहमद तथा गेंदबाज वानिंदु हसरंगा और हर्षल पटेल ने अहम भूमिका निभाई। कार्तिक ने आखिरी ओवर की शुरुआती दो गेंदों पर क्रमशः छक्का और चौका जड़कर अपनी टीम की जीत दिलाई। दिनेश कार्तिक ने आरसीबी को न सिर्फ ये मैच जिताया बल्कि एक निजी रिकॉर्ड भी अपने नाम किया है। वो आईपीएल में बतौर विकेटकीपर 200 या उससे ज्यादा मैच खेलने वाले दूसरे क्रिकेटर बन चुके हैं। इस मामले में उन्होंने महेंद्र सिंह धोनी की बराबरी की है। दिनेश कार्तिक का आईपीएल में यह 200वां मुकाबला था। वो आईपीएल में अब तक तीन सौ तिरासी चौके और 107 छक्के लगा चुके हैं। वो टूर्नामेंट में सबसे ज्यादा चौके लगाने के मामले में 10वें नंबर पर हैं। मेक्सिको ने बुधवार रात अपने अंतिम क्वालिफाइंग मैच में एल साल्वाडोर को 2-0 से हराकर लगातार आठवीं बार सीधे फुटबॉल विश्व कप के लिए जगह पक्की की है। कॉन्काकाफ की ओर से 3 स्वतः क्वालिफाई करने वाली टीमें कनाडा, मेक्सिको और अमेरिका है। कनाडा ने पहले ही रविवार को टोरंटो में जमैका को पर 4-0 की जीत से 36 रन में पहली बार विश्व कप के लिए क्वालिफाई किया। कनाडा की टीम अपने अंतिम मैच में पनामा से एक जीरो एक से हार गई, लेकिन वो 8 टीम की तालिका में 28 अंक लेकर शीर्ष पर रही। मेक्सिको 28 अंक हासिल करने के बावजूद गोल अंतर से चूक से दूसरे स्थान पर रहा। अमेरिकी टीम रूस में 2018 विश्व कप में जगह नहीं बना सकी थी, लेकिन वो कोस्टारिका से 0-2 की हार के बावजूद 25 अंक से तीसरे स्थान पर रहकर विश्व कप के लिए क्वालिफाई करने में सफल रही।
जेसिका पेगुला ने बुधवार को पौला बडोसा के क्वार्टर फाइनल में पाँच गेम के बाद रिटायर होने से मियामी ओपन टेनिस टूर्नामेंट के सेमीफाइनल में प्रवेश किया। पेगुला गुरुवार की रात को होने वाले सेमीफाइनल में दूसरे नंबर के खिलाड़ी इगा स्वियातेक से भिड़ेंगी, जिन्होंने दूसरे महिला क्वार्टर फाइनल में पेत्रा क्वितोवा को छह तीन, छह तीन से शिकस्त दी। पेगुला को लगातार दूसरे मैच में प्रतिद्वंदी के वॉकओवर देने का फायदा मिला। क्वार्टर फाइनल में बडोसा के खिलाफ पहले सेट में पांच गेम पांच गेम में पेगुला चार एक से आगे चल रही थी, तब स्पेन की खिलाड़ी ने रिटायर होने का फैसला किया। पेगुला को पहले दौर में बाई मिली थी और फिर उन्होंने अपने अगले दो मैच सीधे सेटों में अपने नाम किए। चौथे दौर के मैच में गैर वरीय अनहेलिना कालिनिया, कालिना ने तब रिटायर हुई जब पेगुला ने पहला सेट छह जीरो से अपने नाम कर लिया था। इसके बाद बुधवार को भी इसी तरह अगले दौर में वे पहुंची। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहिए Jansatta.